तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 5 जुलाई दिन मंगलवार को गुप्त नवरात्रि की छठी तिथि है, यानी कि छठवां दिन है। यदि आपके जीवन में कोई आपकी मनोकामना है या कोई विशेष कार्य है जिसे आप पूर्ण करना चाहते हैं, तो बाबा भोलेनाथ के मंदिर जाकर आप यह एक उपाय कर देंगे तो आपके जीवन की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। सच्चे मन से और पूर्ण भाव से यदि आप बाबा भोलेनाथ के समक्ष कोई भी उपाय करते हैं तो बाबा आपकी मनोकामना को अवश्य ही सुनते हैं और आपके जीवन से कष्टों को दूर करते हैं। आज मैं आपके लिए एक ऐसा ही अचूक सा उपाय लेकर आई हूँ। आपको बहुत ही सरल सा और छोटा सा उपाय है, बस उस उपाय को आप ध्यान से सुनिएगा। इस उपाय के लिए आप दिन भर में कभी भी जा सकते हैं शिव जी के मंदिर, सुबह से लेकर शाम तक में कभी भी मंदिर जा सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको एक श्रीफल लेना है। श्रीफल यानी नारियल लेना है आपको। भोलेनाथ को नारियल फोड़कर नहीं चढ़ाया जाता है, सेगा ही नारियल उन्हें अर्पित किया जाता है। तो आप नारियल ले लें यानी श्रीफल ले लें और एक काली मिर्च का आपको दाना लेना है। कुछ काली तिल्ली आप ले सकते हैं और एक लोटा जल। और यदि आपको बेलपत्र मिल जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और यदि आपको बेलपत्र नहीं मिल पाते हैं तो आप शिवजी के मंदिर में ही शिवलिंग पर जो बेलपत्र अर्पित हो उसे भी प्रयोग कर सकते हैं। उसे ले लें, थोड़ा सा शुद्ध जल से अपने पास से धो लें, उसके बाद दोबारा आप शिवजी पर अर्पित कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, अब आपको शिवजी के मंदिर जाना है। शिवजी के मंदिर जाकर आपको सबसे पहले शिवलिंग पर जो आप काली मिर्च लेकर गए हैं, काली मिर्च अर्पित कर दें और थोड़ा सा काला तिल अर्पित कर दें और Shree shivay namastubhayam मंत्र का आप स्मरण करें। फिर बाबा भोलेनाथ पर आप बेलपत्र अर्पित करें और आप जो श्रीफल लेकर गए हैं यानी जो नारियल लेकर गए हैं, वह नारियल आप शिव जी की जो स्थान होता है, शिव जी का शिवलिंग जो रखा होता है हस्तकमल पर, उस स्थान पर आप नारियल को रख दें और उसके बाद पूरे शिवलिंग पर धीरे धीरे आपको जल अर्पित करना है। हर एक स्थान पर धीरे धीरे जल की एक धार बनाकर अर्पित करना है। अंत में शिवलिंग पर आपको जल अर्पित करना है और Shree shivay namastubhayam मंत्र का स्मरण करना है। बाबा से अपने मन की बात कहना है। आपकी जो भी मनोकामना है वह बाबा से आपको कहना है कि बाबा मेरी यह मनोकामना है, मैं चाहती हूँ कि मेरी यह मनोकामना पूर्ण हो।
यह आप कहें, आपकी मनोकामना इन नौ दिनों में अवश्य ही पूर्ण होगी। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव। आपको यह उपाय कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके अवश्य बताइएगा और कमेंट बॉक्स में Shree shivay namastubhayam, हर हर महादेव, Om namah shivaya लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। चैनल पर आप पहली बार आए हैं या मेरी आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव, ओम।